Hello students, I welcome you all in today's biology class. So in this class we are going to start uh, methods of irrigation and uh, crop patterns from the lesson improvement in food resources. So previous class में हमने जो स्टार्ट किया है, जो कि अप्रोचेस है क्रॉप टिल्ट को इम्प्रूव करने के लिए, तो उन अप्रोचेस में से ये जो टू पॉइंट्स है ये हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो इसमें जो मेथड्स है irrigation के, तो उसमें कुछ ट्रेडिशनल मेथड्स है तो कुछ मॉडर्न मेथड्स भी है। सो irrigation का मीनिंग क्या है ये सबसे पहले हम देखेंगे। तो irrigation means the process of supplying water to the crop plants is called irrigation. जो जिस प्रोसेस में हम वाटर सप्लाई करते हैं प्लांट्स को, तो उसको हम कहते हैं irrigation. तो यहाँ पे कुछ मेथड्स दिए irrigation के, जिसमें हम वेल्स के हेल्प से irrigation की प्रोसेस करते हैं, कैनल्स यूज़ कर सकते हैं, कुछ रिवर से जो रिवर लिफ्ट सिस्टम भी है जिसमें से हम irrigation करते हैं, टैंक्स को यूज़ कर सकते हैं और रेन वाटर हार्वेस्टिंग भी है। तो जो वेल्स होते हैं उसमें टू टाइप्स के वेल्स होते हैं। फर्स्ट वन जो है वो है dug well and next one is tube well. तो डग वेल्स में जो वाटर है वो कलेक्ट किया जाता है और बुलक के हेल्प से उस डिवाइसेस को ऑपरेट करके या फिर पंप को यूज़ करके हम क्या करते हैं, उसमें से वाटर निकालते हैं। जहाँ पे ट्यूब वेल्स होते हैं तो वहाँ पे ये जो ट्यूब वेल्स है ये बहुत ही डीपली अंडरग्राउंड यहाँ पे इनको पेनि-, वो जो पाइप्स है वो लगाए जाते हैं, ट्यूब वेल बनाई जाती है और उसके बाद ये जो वाटर होता है तो वो मोटर पंप से उसको लिफ्ट अप करके irrigation के लिए उसको अवेलेबल किया जाता है। जो कैनल्स होते हैं तो कैनल्स में जो लार्ज रिवर्स होते हैं इसमें से इसमें वाटर आता है। जो रिवर लिफ्ट सिस्टम है तो इस सिस्टम में जो वाटर है वो डायरेक्टली हम रिवर से लेते हैं with the help of pumps, और ये जो सिस्टम है ये यूज़फुल है for the irrigation in areas जहाँ पे रिवर जो है उस एरियाज़ के पास में जो cropping फील्ड है उसके पास में जहाँ पे रिवर्स है तो उसके लिए ये रिवर लिफ्ट सिस्टम जो है ये यूज़ की जाती है। फोर्थ वन जो है वो है टैंक्स। तो ये स्मॉल स्टोरेज रिजर्वायर्स है जिसमें वाटर को स्टोर किया जाता है और उसमें से irrigation के लिए वाटर को यूज़ किया जाता है। एंड फिफ्थ वन जो है वो है रेन वाटर हार्वेस्टिंग। तो rain water harvesting is accumulation of water in tanks for later use. तो रेन वाटर जो है उसको हार्वेस्ट किया जाता है टैंक्स में और बाद में इसको यूज़ किया जाता है, और इसकी वजह से जो सॉइल का इरोजन है वो भी प्रिवेंट होता है। तो ये कुछ मेथड्स है irrigation के।
तो इसमें फाइव मेथड्स हमने देखे, जिसमें कि वेल्स है, कैनल्स है, रिवर लिफ्ट सिस्टम है, टैंक्स है एंड रेन वाटर हार्वेस्टिंग है। और irrigation means the process of supplying water to the crop plants is called irrigation. अब हम बात करते हैं cropping patterns की। तो डिफरेंट cropping patterns हम यूज़ करते हैं to maximise the production of crop yield. जो पर्पस है कि जहाँ पे हमें हायर यील्ड चाहिए cropping लैंड से, तो उसको इंक्रीज करने के लिए ये डिफरेंट पैटर्न्स हम यूज़ करते हैं, जिसमें mixed cropping, intercropping and crop rotation, ये थ्री पैटर्न्स है जिससे हम क्रॉप्स को ग्रो करते हैं। तो मिक्स्ड cropping में टू और मोर देन टू क्रॉप्स एक ही फील्ड पे at a time same piece of land पे ग्रो किए जाते हैं, तो उसको हम कहते हैं मिक्स्ड cropping. एग्जाम्पल में अगर हम देखते हैं तो wheat plus gram, wheat and mustard, groundnut and sunflower. तो ये जो मिक्स्ड cropping है ये टोटली डिपेंड होता है कि जो सीज़न है उसमें हम कौन-कौन से क्रॉप ग्रो कर सकते हैं, या फिर उनकी जो हाइट होती है इंक्रीज़ होती है प्लांट्स की, जो न्यूट्रिशन की रिक्वायरमेंट होती है प्लांट्स की, तो उसके बेसिस पे ये मिक्स्ड cropping जो है ये यूज़ किया जाता है। जो सेकेंड वन है वो है इंटरक्रॉपिंग। तो intercropping means two or more crops are grown on the same field in a definite pattern. अब यहाँ पे क्या है, डेफिनाइट पैटर्न बनाया गया है जिसमें फ्यू रोज बनाते हैं, one followed by few rows of the other. इसमें सोयाबीन प्लस मेज़ ले सकते हैं, बाजरा प्लस काउपी, ऐसे हम क्रॉप्स को ग्रो कर सकते हैं इंटरक्रॉपिंग की प्रोसेस में। तो डिफरेंस क्या है फिर mixed cropping and intercropping में? तो इंटरक्रॉपिंग में क्या किया जाता है, टू और मोर क्रॉप्स को हम ग्रो करेंगे लेकिन एक डेफिनेट पैटर्न में ग्रो करेंगे। यानी कि टू रोज़ अगर हम मेज़ के लगाते हैं तो उसको फॉलो करने वाले फाइव रोज़ जो आगे के होंगे तो उसमें हम सोयाबीन लगाने वाले हैं। तो ऐसे फील्ड में जो पैटर्न्स बना के जो हम क्रॉप्स को वहाँ पे हम ग्रो करने वाले हैं तो उसको हम इंटरक्रॉपिंग कहेंगे। और जो क्रॉप रोटेशन है, तो क्रॉप रोटेशन में क्या होता है, जो क्रॉप रोटेशन है इसमें different crops one after another on the same field हम ग्रो करते हैं। इन केस अगर हम सेम क्रॉप को अगेन एंड अगेन ग्रो कर रहे हैं सेम फील्ड पे, तो सेम न्यूट्रिएंट को क्या किया जाता है, वहाँ से एक्सट्रैक्ट किया जाता है सॉइल से, जिसकी वजह से वो जो सॉइल है वो वहाँ पे जो न्यूट्रिएंट प्रेजेंट होगा तो वो जो न्यूट्रिएंट है वो वहाँ से डिक्रीज होने के चांसेस है। तो इसकी वजह से जो cropping है उसमें हम क्या करते हैं, रोटेशन करते हैं क्रॉप्स का, यानी कि हम मोर देन सॉरी हम क्या करते हैं उसमें डिफरेंट क्रॉप्स को वन बाय वन हम ग्रो करते हैं। तो ये है क्रॉप रोटेशन। अब इसके एडवांटेजेस क्या है क्रॉप रोटेशन के, तो इसकी वजह से जो सॉइल फर्टिलिटी है वो मेंटेन होती है। It controls pest and weeds and several crops can be grown in succession with only one soil preparation. तो ये क्रॉप रोटेशन के एडवांटेजेस है। तो यहाँ पे आज हमने डिस्कस किए जो irrigation की प्रोसेस है, वो irrigation की प्रोसेस में हम canals, tubewells, dug well, river lift system, ऐसे सिस्टम्स को यूज़ करके वाटर अवेलेबल कर सकते हैं क्रॉप्स के लिए। एंड नेक्स्ट वन जो है वो है cropping patterns, जिसमें crop rotation, intercropping and mixed cropping, ये थ्री पॉइंट जो है ये हमने डिस्कस किया है। तो जो लास्ट अप्रोच है जहाँ पे हम हायर यील्ड को इंक्रीज़ करने के लिए या हायर यील्ड उस क्रॉप से, उस cropping फील्ड से निकालने के लिए जो थर्ड अप्रोच है वो है क्रॉप प्रोटेक्शन इम्प्रूवमेंट। तो वो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे, जो कि लास्ट पार्ट होगा इन अप्रोचेस का।